हेलो गाइज, वेलकम तो फीजिक्स मेरी जोडिशेंड इस इस शीरीज वीडियो फीजिक्स स्लूशन आइट जैम 2020 तो पाट 3 वीडियो है तो मैं दो वीडियो दाल चुका हूं अलड़ी तो देख चुके हूंगे आप लोग क्या स्लूशन है जाले बहुत स्यांतर 4 and 5.5 Pascal with velocity 6 meter per second and the end of a pipe pressure is 10.5 Pascal then velocity at the end then first initial end में बागर equate करेंगे तो P1 plus half rho 2 square rho is the density with the velocity and P2 plus half rho b2 square तो equate कर देंगे हम conservation पकटके तो given P1 that is pressure at point initial point में 4 and 2.5 सब्सक्राइब करने के बाद पूट करने के बाद पूट कर देंगे भेलू तो फाइब रो बीवान दी सिक्स स्क्वेर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के बाद यह 10.5 इह दर में लिया एंगे तो 312.5 वह रोब बीटु स्क्वेर माइनस 36 प्लूस 326 सिक्सराइब का root hour that is 25.219 अगर हम से करेंगे 25.22 ऐसे हैं कर सकते हैं अगर थ्रीडेसिमल फ्लस तक दिया होगा क्वेश्चन में आट क्वेश्चन में तो 25.15 अगर तो डेसिमल तो 25.22 भी लिख सकते हैं यह एपर पेटन सा रही होगा ठीके मार कीजिये चैन मुवएं कर दो next question so question no.2 is from optics the concave mirror has focal length 1 cm road of length l is kept at a distance 3 cm from it then l dash by l pusha gata where l dash is the height of the image so for concave mirror i mean sign conversion f negative i mean u i mean object distance is negative i mean u equal to minus 3 cm सबस्क्राइब करें भी साओन और द्धास करें वह अंहगा मैसे इस ने में आई भी भी लिए टराइस है है इमेज हाइट वाइ ऑब्जेक्ट हाइट सो यही पुछा गया थे लड़ेस भाई लेकर सम 1.5 या लेकिन अगर हम ऐसे करेंगे तो 0.5 आ रहा है मुझे लगता है तो मुझे लगता है 0.5 तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो दिस क्वेश्चन इस फ्रमदैनमिक्स पाट दिया था क्वेश्चन वान मालोब मनात्रमी का इडियाल गया से तेंपरेटरी प्रेसर पी और वोल्यूम भी गोस इसो थर्माल लेट वाल्यूम पर भी देन इसो कोरीकली तो दो पाट में डिवाइड कर सकते है पहला इसो थ से तो आएस्य थर्मा जाते है कि ल्दी इकली तेंपरेटरी जरु होता है जो जो चेंज इंट्रले जो दील यूइएक एकल शीपी बडिटिव दू नहीं फास्ट लब्टरम नहीं जाते है एं डीकल दीडव दीडवल स्टिंग दीड़ गॉस प्लस दीडवर करने के गार सब्सक्राइब करन उसके बाद आई सब्सक्राइब करिकली हो रहा है तो डीवी कोड़ जरो गाइस सब्सक्राइब करिकली में प्रसेस में चैंज इन वॉल्यूम जिरो होता है देखिया आप पीवी कोल्ट लिख सकते हैं क्योंकि आइडियल ग्यास फाइनल वॉल्यूम फाइनल टेपरिचर सो फाइनल वॉल्यूम वॉल्यूम हो रहा है सब्सक्राइब इनिशाल टाइब दो इदेखिया है तो इनिशाल टाइब फोर टी हो जाएगा ठीक है तो टी फाइनल फाइनल ट्राइल टाइब धूल्यूम यहाद रखना पड़ेगा हम को तो 3 by 2 R into 3 T, so 9 by 2 R T, that is Q2, that is heat energy for isokorecal process, that is 9 by 2 R T, so net heat पुछा था, तो दोनों क्याड करना था, हमको सिफ, Q1 is equal to Q1 plus Q2, Q1 था R T, LN4 plus 9 by 2 R T, so R T common ले जाएंगे, LN4 plus 9 by 2, that is 5.88 R T, so option में ही मार करना था, और साय दना 8 question में था, पता नहीं था, क्या question, 5.88 R T, ये था, प्र यसी प्रशिट कर सकते हैं, बहुत लेंदी question था, then move on to next question, and this question from Kepler's law, I think this is a very good question, यसी question आते हैं बहुत सारे exam में और बहुत सारे calculation भी थे, तो देखते हैं कि two planets are revolving around this one in elliptical orbit, where maximum minimum distance, R में M X, and R minimum था, first planet के लिए R and 3R, and second planet के लिए 2R and 4R respectively, then find the time period T2 by T1 पुछा गया था, तो eccentricity में जानते हैं, अगर हम classical physics पढ़ेंगे, और eccentricity जानेंगे, तो R मेक्स होता है, A into 1 minus E, where E is the semi-major axis, and E होता eccentricity, and R minimum होता A into 1 plus V, अगर R मेक्स प्लस R minimum को add करेंगे, तो ये 2 है आएगा, ठीक है, ये cancel से लोगे 2 है गया, तो planet 1 के लिए R max plus R minimum, that is distance R maximum and minimum distance 2 A1 पकट सकते हैं, A1 इधर में major axis के लिए planet 1, so R maximum दिया है, R and 2R, R and 3R, sorry, R and 3R दिया है, फार्स planet के लिए, so R plus 3R equal to A1, so A1 equal to 2R, ठीक है, उसके बाद select planet के लिए 2R plus 4R, क्योंकि minimum maximum distance 2R or 4R दिया है, तो 2R plus 4R equal to A2, so 6R equal to A2, so A2 equal to 3R, A1 A2 आ गया, now क्या plus 3R लोग का हम apply कर सकते हैं, that is time period का square हता है, same as major axis का Q, so T proportional to A power 3 by 2, so इधर में एक equation है, T1 by T2 equal to A1 by A2, whole power 3 by 2, so T2 by T1 पूछा है है question में, so T2 by T1 equal to A2 by A1 का whole power 3 by 2, so A2 है 3R, that is, and A1 A2R, so 3 by 2R, RR cancel, 3 by 2 का whole power 3 by 2, so question में answer में, 3 by 2 root power of 3 by 2 आया है, क्योंकि यह derivation है, लेकिन में derivation non-need, so question का solution में बताया, तो मैं landy landy question का solution अभी कर रहा हूँ, तो next video में कुछ और solution डालूँगा, यह कुछ वेज़े थे question, तो मैं उसका solution में दिया है, तो जो लोग वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को ज़दी-चल दिश्यार कर दीज और चनल को सब्सक्राइब करें, थेंक यू बरी माच,